वेल्कम तो वर चैनल विकम इस्टमग्राफ़ब। आज के वीडियो में हम चैप्टर नूबर एड सिखेंगे स्ट्रोक एस एंजी यह पर लिखा हमें स्ट्रोक एस एंजी लाश्ट वीडियो में हमने इस चैप्टर की कुछ रूल सीखे थे आज का में जो अंहितने लाश्ट के वीडियो में लाश्ट मेरफ्क कि तक जपा एपके Sब्सक्राफ健 भीट को इसल क्रविए दूस्ट्र्म पर लाश्ट पर वीडियो को चैसा श खाथ शिखेंगे इस रूल का मतलब है कि जहां पर भी हमें जहां पर भी शुरुवात का एस होगा उसके तुरंट बाद कोई वोबल आएगा और एनदर एस और जी यानि फर्स इनिशियल एस के बाद अगर कोई भी वोबल आता है या कोई उसके बाद एक इनिशियल कोई दूसरा एस तो उस चंडिशन में हमें ऐसका फूल श्ट्रोक बनाना है जो कि होता है इस ट्रोक कॉंसोनेंट यह वाला हमने आपको स्काया था एस की आउटलाइन ऐस और जी की यह वाली स्टों होती है और साथ ही आपको लाश्ट वीडियो में पिछले वीडियो में सर्कल एस और जी का भी आपको करवाया था जो कि सर्कल बना करते हूं तो अगर इनिशियल एस के बाद तुरंट बाद कोई गोवल आए और एस और जी आता है तो उस कंडिशन में हमको श्ट्रोक बनाना है यह बाद जो कि होता है फुल श्ट्रोक ठीक है फ्रेंट्स इसका एग्जांपल वर्ड है सीज सीज वर्ड में देखिए हैं फ्रेंट्स इस एक पार जेट जी का साउंट आरा और एस के बाद में तुरंट बी का वोवल है यानि एस के बाद बाद गोवल भी है और एस के वोवल के बाद एक जी का भी साउंट आ रहा है इक मिन्स तो हमें आपको फुल श्ट्रोक बनाना पड़ेगा यहां पर इस फ्रक्राब से और व का वोवल लगा जी हमने जानी इनिशियल एस के बाद गोवल है और उसके बाद फाइनल एस से यानि जी का सौंट है जी तो इस वर्ड में हमने फुल श्रोक बनाया है इस रूल का वाड़ेगा ठीक है फ्रेंस नेक्स प्रूल सीखते है नेक्स एक्जम्बल सीखते है कि अगुल साथ सका वेजिए म están प्रेंस देशियल से उसके तुरन्त दॉल का वोवल है वर्ड में इल्ड का लूट होगेया ऐफ्रेंस के बाद और र से पहले देखिए पैन का वोल है वर्ड ना इस रूल को अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं एक्जम्पल से समझना है ठीके फिर्ण्स इस रूल का भी काफी इंपरेंट रूल है फ्रेंट्स तो आपको समझना होगा जरूरी है इन वर्ड लाइक्जम्पल लिखें यापर सिन्युवस टॉर्टिवस और जॉयस इन वर्ड्स को घ्यान से देखेंगे तो ओ यूए सारा है वर्ड्स में यू दिखें फ्रेंट्स ओ इन वर्ड में ये ऊफ्रेंट 25 से अरहा हो हूगा जो उस से स्वियह वर्ड्स कोई टोंग ऑनाया हमें अ तो वर्ड है sinuous, sinuous ठीक है friends, तो outline बनाएंगे, first S है, S, N और S, अब friends देखिए, first vowel जो है, इस में इस का vowel है, so हम इस का vowel लगा देंगे, और देखिए OUS आ रहा है, तो OUS यानि डिप्तोंग आ रहा है, डिप्तोंग के लिए हम डिप्तोंग लगाएंगे, ठीक है friends, तो यह वर्ड है sinuous, यानि एस कंडिशन में तब बताएंगे हम, जब OUS के पहले कोई डिप्तोंग आ रहा होगा, तो हमें यह पुलिप्तोंग बनाना पड़ेगा, ठीक है friends, next word है इसका, example, tortious, इसमें भी OUS आ रहा है, और उससे पहले, OUS से पहले, एक डिप्तोंग आ रहा है, ठीक है friends, तो डिप्तों की वज़े से हम यहाँ पे भी पुलिप्तोंग बनाएंगे, S का, T, रे, T, और S, देखने है friends, चार श्टोंग जोड के हमने आउट्लाइंग बनाएंगे, काफी important word है यह, नॉट का वोल लगा दिया, फिर्स्ट वोल जो था नॉट का, फिर R बनाया है, फिर T बनाया है, और जो final S इसलिए बनाया है, जो इसलिए बनाना पडता है, ताकि हम उस S के पहले या फिर बार में गोवल प्लेस कर सके हैं, बिकोज सर्कल के उपर हम गोवल प्लेस नहीं कर तो अब में भी यूएस वाला विप्तॉं लगाते हैं, ऐसे तो ट्राइफोन है ये, यू और अ, बट ये इसलिएबल हाता है, इप जोड़ दाता है, तो ये ट्राइफोन हो जाता है, तो ये बिकोज सर्कल के अग चाहता है, तो इसी ताप से नेक्ष पर सिर्फर सो इस से पहले कोई बगो में बनाना है यह ओर एक प्रैंट इसमें देखिए ओय को एक हिप तो जगा है तो जगाने है वह सब्सक्राइब उसके इस पहले कोई गोग यह अपा यह युआ हम पर एसका पूल श्रोग बनाना रहे यह जिए आपको देहन तो इस की इस चेप्टर में आपको रूल चिखायते हैं से किस कंडिशन में हमें चेप्टर के इस के अंदर कुछ बनाना है या किस कंडिशन में हमें सरकल बनाना है आपको एक्स्ट्रा भी सिखाएंगे जो की बुक में एक ही आउपलाइंगी है दो ग्राम लोग्स पीए हम एडिशनल आपको सिखाएंगे सो आप बोड पर दियान दें पर्स्ट ग्राम लोग इस चैप्टर का मी जब भी आप देखेंगे आपको लिखना होगा तो आप एम श्ट्रोक बनाएंगे अब इस श्ट्रोक अपसे मी पढ़ेंगे नेच्ट हिम ग्राम लोग जब भी आएगा तो आपको अन्दलाइन बनाना है फ्रेंट्स सेम एम स्रकल बना जेना है लेफ मोशन सब्सक्राइब फ्रेंट्स नेच्ट को सब्सक्राइब उस्ट्रोक अन्दलाइन इस श्ट्रोक हिम जब देखेंगे जायो है ग्राम लोग ते नेच्ट वर शीखतें अट्यल्स अब भी आपवसल्ड रमेउग उपिंश्ट अबना देंगे और दोनों की ही सेम आउटलाइन है, हम आपको एक्ष्णा सिखाएने है, सबस्त हम स्पेशल सिखते हैं, एस का सरकल बना के पी बनाना है में और अंगलाइन, जब भी हम यह स्ट्रोक देखेंगे तो आपको समझ जाना यह वर्ड है, स्पेशल, यह पिक्स आउटलाइन होती हैं कि आपको याद रखनी है, नेक्षा, स्पेशली, स्पेशल की तरह ही आपको सेम आउटलाइन बनाने है, स्ट्रोक बनाना है, स्पेशली के लिए भी, इसमें आपको फाइनल यह थर्ड प्रेस पर एक इस का डॉट लगा देना है, बुक में सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के लिए भी दोनों की सेम आउटलाइन दी है, सो आप इसको डिस्ट्रिविश करने के लिए हम आपको इस्टा भी सिखाएंगे, सब्जेक्ट की आउटलाइन बनाना है, यह बी हैं और स्पीक में पी बनायादा, सब्जेक्ट के लिए हम इसको बीच में से हलका सब्जेक्ट कर देंगे, आप देख सकते हैं यह कर लिया है, आप इसी समझ पाएं कि सब्जेक्ट है वर्ड या सब्जेक्ट है, डिस्टिंविश करने के लिए यानि डिफ्रेंस बता करने के लिए हम आपको एक्ट्रा सिखा रहे हैं, आपको इस जीच का भी ध्यान आपना है, नेक्ट्ष वर्ड है सेवरल, एस के लेफ्ट मुशन सर्कल के साथ वी को बनाना उंदलाएं, यह वाट रहेगा सेवरल, पिक्स आउट्लाइन ड्राहिएं की, सेवरल और सेवरली के लिए भी आपको बूप में सियम आउट्लाइन दी गई है, इसको इसको डिस्टिंविश करने के लिए हम आपको एक्सा बता रहा है, so that आपको एनी फूचर कोई प्रोब्लम नो ट्रास्ट्वर करते हैं, सेवरली के लिए हम सेवरल का ही स्ट्रोग बनाएं, but, फाइनली, यानि फाइनल हम एक इसका डोट लगाते हैं है, यहां पर इस तरीके से, so इसे कि आप इसली पता कर पाएंगे, इस वर्ट सेवरल लिखा हुआ है आपने यह सेवरली लिखा हुआ है, so इन ग्रामलोग सी जादा से जादा प्रेक्टिस करें, क्योंकि यह ग्रामलोग बहुत इंपोर्टन होते हैं, और यह स्पीड मेंकिंग में यानि आपकी स्पीड पढ़ाएंगे, अपकी स्पीड पढ़ाएंगे, और आई होब आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको कोई भी डाउट्स चाह पोरिज जाया हैं तो लिचे कमेंट सेक्षन में जरूर कमेंट कीजिए, हम आपको जरूर रप्लाइ देगें, और इप्लाइट गरेंगें, और आपको जरूर रप्लाइट देगें, आपको लाइक शेर और सब्स्क्राइब, अँए करेक्ष आपको बढ़्स्क्राइब,